लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए लॉकडाउन के बीच मोटर गैरेज और वरक्शाप बंद हैं ऐसे में अती अवस्यक सिवाओं से जुड़े वाहनों के खराब होने पर उनकी रिपेरिंग की बड़ी मुसीबत पैदा हो रही है मनपा की पाबंदियों के कारण मेकैनिक गैरेज खोलने और काम करने को तयार नहीं है दरसल लॉकडाउन में अती अवस्यक सिवाओं से जुड़े वाहन तो चल रहे हैं फिर उनके लिए मोटर गैरेज और वरक्शाप भी चलने चाहिए फिलाव इन पाबंदियों से वरक्शाप और गैरेज में काम करने वाले कामगारों के लिए रोजी रोटी की भी मुस्किल पैदा हो गई है ऐसे में मेकैनिक और वहनचालक दोनों रेश्मिंग दुकानों के तरह दिन में चार घंटों के लिए गैरेज खोलने की परमिसन मांग रहे हैं देखे रिपोर्ट करोना के उपर ट्रांसपोर्ट चल रही है क्या गैरेज इसको चालू नहीं रखना चाहिए कि अश्टाब लोंगा पगर देने बहुत क्लिप हो रहे हैं लोग्डाउन के गार करोना के कारण जारी लोग्डाउन हर दिन नई मुसीबत बन रहा है नई मुस्किल मोटर गैरेज और वरक्शाप को लेकर है जो महानगर पालिका की पाबंदियों के कारण पूरी तरह से बंद है यही कारण है कि हतियाव अश्रक सेवाओं से जुड़े वाहनों के खराब होने पर भी कोई मकैनिक नहीं मिल लहा है जो गाड़ी की रिपेरिंग कर सके कार या टेमपो चालकों की अपनी परिसानिया है लेकिन इन में बाइक सवारों की मुस्किल और बड़ी है जिसे बंद पढ़ने पर ढखेल कर लाना मजबूरी है बीजेपी के महामंतरी वीजेगाटे ने कहा कि यह लॉकडाउन की घटिया एसोपी का नतीजा है उन्होंने मनपा के मैनेजमेंट पर सवाल उठाते हुए पूछा कि क्या अधिकारियों को लगता है कि जो गाड़ियां सडकों पर दोड रही है वे लॉकडाउन के डर से कभी खराब नहीं होंगी अगर ऐसा नहीं है तो फिर गैरेज खोलने पर पाबंदी क्यों है सरकार के लॉकडाउन के विशे में जो भी नियम है वो सारे के सारे जिसको कहते हैं तुगल की निरने है उस तरह हिसाब से अब देखिए सबरे साथ से 11 एसेंशियल सर्विसेस के लिए उन्होंने चालू रहा नौन इसेंशियल सर्विसेस वो भी ज़रूरी है कपड़े के दुकान ज़रूरी है स्टेशनरी ज़रूरी है ऐसे काफी सारी चीज़ है हाड़वेर है आपका ज़रूरी इसके लिए कोई भी नहीं आज अगर रोड के उपर वेहिकल चल रही है तो वेहिकल की मरमत हो सर्विसिंग हो स्टार्ट नहीं हो रहा है बैटरी डाउन है तो उसके लिए कहां को चला जाएगा जिसके अंदर से चोटे चोटे लोगों को अपनी रोजी रोटी मिल चक Τे है उसके बारे में ना स्टेट से गवर्नेंट को सोच रही है ना उसके बारे में कुछ काम चल रहा है सिर्फ सो करोर का टारगेट वाज़े परकरन पालगर इसके सिवह और कहीं कुछ नहीं काम कर अब गैरेज बंद होने का खाम्याजा बुगत रही इन लोगों की सुन लीजिए ये दोनों लोग अपनी बंद गाड़ी को यहाँ गैरेज तक ढखेल कर लाए हैं लेकिन यहाँ कोई भी मकैने काम करने को तयार नहीं है उन्होंने कहा कि ऐसे में वे अती आवस्चक सेवाएं कैसे दे पाएंगे वहाँ चालकों ने मनपा प्रशासन से इस पर समाधान निकालने की अपील की अब गैरेज ओनर अनिकेत की सुन लीजिए अनिकेत ने बताया कि उन्हें हर दिन अती आवस्चक सेवाएं से जुड़े पुलिस मनपा करमचारी और दूसरे लोगों के फोन आते हैं लेकिन वे उनकी गारी नहीं ठीक कर सकते क्योंकि जैसे ही गैरेज खोलेंगे मनपा 10,000 की पेनल्टी लगा देगी गैरेज चालकों की माने तो लोगडाउन के कारण उनकी रोजी रोटी सब कुछ ठप हो गई है ना खर्च निकल ला है ना दुकान का भड़ा फिलाल वहन चालक और गैरेज ओनर रेस्मिंग दुकानों की तरह वरक्शाप के लिए भी चार घंटे की छूट देने की मांग कर रहे हैं आइए सुनाते हैं उनक्या क्या कुछ कहना है मेकनक लोगों को कि जेशनाकरीक को गाड़ी बंद पढ़जा दूप में गलमी में भवती तकलिफो हो रही है । मेरा घाड़ी घार भूँए है गाड़ी कोई रिपर नहीं कर रहा है तो क्या करे है कोई तो ने कायनेक करें करना चाहिए लेकिन यह बंद है उसके वज़े से कोई नहीं काम कर रहे हैं क्या करना चाहिए अभी यह लोग मान अगर पलिक जो भी है रूल मानते हैं नहीं असा नहीं लेकिन वह लोग को भी रोजी रोटी है वह भी चलना चाहिए और मेरा गाड़ी खराब हो गया कोई नहीं अभी टाइम खतम हो मेरा गाड़ी में धक्का मार के यहां तक लेकिया है अभी ओ लोग भी नहीं कर रहे है कौन करेगा खाले उनको थोड़ा तो शूट देना चाहिए कि कम से कम काम कर दो बस उतना ही मेरा गुजारिस है बहुत टाइम से लोगडाउन चल रहा है उसके कारण मेरा रेंड का तक फोन कर दे फिर भी हम उनका काम नहीं कर पाते तो थोड़ा इसके ऊपर थोड़ा सा गवर्णमेंट ने सोच के हम लोगो थोड़ा टाइम देना चाहिए बुकान खोलने के लिए कस्टमर जो लोग आ रहे हमको बुलाते फिर भी हम उनको रिटन कर उनका काम नहीं कर पार है बाखी का जो ट्रांस्पोर्ट सब चालो है तो थोड़ा गैरेज का भी थोड़ा बहुत सोच के हम लोगों भी थोड़ा टाइम देना जागा